जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat. दोस्तों, जहां India Alliance में अभी तक सीटों का फॉर्मूला ही तय नहीं हो पाया है, गठबंधन का कोई स्वरूप अभी तक बनकर मुकम्मल तौर पर सामने नहीं आया है, वहीं खबर आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों की घोषणा से पहले ही अपने उम्मीदवार तय कर लेगी। और खबर ये भी आ रही है कि BJP के उम्मीदवारों की पहली सूची जनवरी के तीसरे सप्ताह में आ सकती है। आपको पता है कि 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन है और इसके बाद ही लोकसभा के उम्मीदवारों की पहली सूची भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जारी की जा सकती है। हम जानते हैं कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान के विधानसभा चुनाव में BJP ने अपने उम्मीदवारों की लिस्ट बहुत पहले जारी कर दी थी और इसका उसे कहीं ना कहीं फायदा भी मिला था, क्योंकि उम्मीदवारों को अपनी तैयारी के लिए काफी वक्त मिल गया था और कहीं असंतोष भी हुआ तो उसे दबाने के लिए भी पर्याप्त समय पार्टी को मिल गया। और अब इसी फॉर्मूले को भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव 2024 में भी आजमाने की तैयारी कर रही है। इसमें BJP का फोकस वैसी सीटों पर काफी ज्यादा है जहां पिछले चुनाव में उसे हार का सामना करना पड़ा था। तो संभावना है कि वैसी सीटों पर जनवरी के तीसरे सप्ताह में या आखिरी सप्ताह तक उम्मीदवारों की घोषणा कर दी जाएगी, ताकि उम्मीदवारों को तैयारी का पर्याप्त समय मिल जाए, असंतोष को दबाया जा सके। दोस्तों, झारखंड में Singhbhum और Rajmahal दो ऐसी सीटें हैं जहां 2019 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा था। इसको देखते हुए पार्टी इस बार कोई कोर कसर बाकी नहीं रखना चाहती है। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर 15 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झारखंड आ चुके हैं। उन्होंने एक रात यहां बिताई और रांची में एक रोड शो भी किया, जो कि उनके कार्यक्रम में बाद में जोड़ा गया था। इसी तरह कुछ दिन पहले बीएसएफ के स्थापना दिवस पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह हजारीबाग आए। तो अमित शाह हो या मोदी, उनकी यही खासियत है कि वे एक-एक सीट पर नजर रखते हैं, हर सीट का हिसाब पर्सनली रखते हैं और काफी पहले से तैयारियां शुरू कर देते हैं। और इसी का नतीजा है कि भारतीय जनता पार्टी को वैसे इलाकों में भी अब सफलता मिलती है, कामयाबी मिलती है, जहां उसे पहले इतनी सफलता नहीं मिलती थी। आदिवासियों पर BJP का फोकस है, वो हम जानते हैं। डिलिस्टिंग रैली आज थी और इसके बहाने कहीं ना कहीं आदिवासियों को अपने तरफ करने की कोशिश भी BJP कर रही है, क्योंकि BJP का लक्ष्य इस बार झारखंड की सभी 14 लोकसभा सीटों को जीतना है और इसके लिए जमीनी स्तर से लेकर ग्राउंड स्तर से लेकर दिल्ली के लेवल तक जो कुछ भी हो सकता है वे सारे काम किए जा रहे हैं, सारी कोशिशें, सारी कवायद की जा रही है, चाहे वह संगठन के स्तर पर हो, चाहे उम्मीदवारों को बदलने की बात हो, चाहे पहले उम्मीदवारों की घोषणा करने की बात हो या और सारी बातें हो। पार्टी ने झारखंड में दो दो तीन तीन सर्वे करा लिए हैं, आरएसएस का सर्वे हो गया है। एक एक चीज पर मोदी और अमित शाह लगातार पैनी नजर रखे हुए हैं। केंद्रीय स्तर के नेताओं को झारखंड के अलग अलग इलाकों का प्रभारी बनाया गया है, वहां जिम्मेदारी दी गई है और वे नेता वहां जा रहे हैं, बैठकें कर रहे हैं, लोगों को केंद्रीय योजनाओं की जानकारियां दे रहे हैं, उपलब्धियां बता रहे हैं। मोदी के नेतृत्व में भारत को विदेशों में कितनी उपलब्धियां मिली हैं वो सब बताया जा रहा है लोगों को। तो भाजपा झारखंड में 12 सीटें जीत चुकी है, 11 उसकी और एक उसके सहयोगी आजसू की। लेकिन Rajmahal और सिंहभूम सीट पर कड़ी नजर है, उसे जीतना है। और जानकारी के अनुसार सिंहभूम सीट में गीता कोड़ा BJP की पहली पसंद है। जो सूचना है, Madhu Koda जो गीता कोड़ा के पति हैं, पूर्व मुख्यमंत्री, उनसे भाजपा की बातचीत हो चुकी है। Madhu Koda भाजपा और संघ की पृष्ठभूमि में ही पले बढ़े हैं। पहली बार वे मंत्री भी BJP का विधायक रहते बने थे, लेकिन 2005 के विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी के तत्कालीन प्रदेश महामंत्री हृदयनाथ सिंह से उनकी खटपट हो गई और उनका टिकट काट दिया गया बदला लेने के लिए। Madhu Koda निर्दलीय चुनाव लड़ गए और उसके बाद की कहानी आप सबको मालूम है। तो खबर है कि Madhu Koda ने वादा कर दिया है कि वे और उनकी कांग्रेस सांसद पत्नी गीता कोड़ा BJP में शामिल हो जाएंगे लोकसभा चुनाव के पहले। लेकिन फिर भी अगर किसी कारण से कोड़ा दंपति भाजपा में शामिल नहीं हो पाते हैं तो सिंहभूम सीट से तीन और नामों की सूची तैयार है। इसमें एक नाम बड़कुंवर गगराई का है। बड़कुंवर गगराई सीधे साधे सौम्य नेता हैं, सबके चहेते हैं और अर्जुन मुंडा की कैबिनेट में वे मंत्री रह चुके हैं। सिंहभूम की मझगांव विधानसभा सीट से साल 2000 और 2009 में वे दो बार विधायक रहे और जब 2010 में झारखंड मुक्ति मोर्चा और BJP की गठबंधन सरकार बनी, अर्जुन मुंडा सीएम बने तो बड़कुंवर गगराई को खाद्य आपूर्ति मंत्री बनाया गया। हालांकि 2005 और 2014 की विधानसभा चुनाव में बड़कुंवर को हार का सामना करना पड़ा। बड़कुंवर एक बार लोकसभा का चुनाव लड़ चुके हैं। 2009 में BJP के टिकट पर सिंहभूम से उन्होंने चुनाव लड़ा था और दूसरे नंबर पर रहे थे। निर्दलीय उम्मीदवार Madhu Koda ने उन्हें करीब नब्बे हजार वोटों के अंतर से हरा दिया था। 2019 के विधानसभा चुनाव में भाजपा ने बड़कुंवर गगराई को टिकट नहीं दिया तो उन्होंने BJP छोड़ दी और भारतीय आजाद सेना नाम से पार्टी बनाकर चुनाव लड़ा। हालांकि वे तीसरे नंबर पर रहे और 2022 के जनवरी महीने में उन्होंने BJP में वापसी कर ली। तो एक संभावित बड़कुंवर गगराई हैं। दूसरा नाम पूर्व नौकरशाह ज्योति भ्रमर तुबिद यानी जेबी तुबिद का है। तुबिद साहब झारखंड के गृह सचिव और कैबिनेट सचिव जैसे भारी भरकम पदों पर रह चुके हैं। उनकी पत्नी राजबाला वर्मा झारखंड की मुख्य सचिव रह चुकी हैं।
जेबी तुबिद चाईबासा विधानसभा सीट से 2014 और 2019 का विधानसभा चुनाव लड़ चुके हैं भाजपा के टिकट पर, लेकिन जीत अभी तक उनसे दूर है। तीसरा नाम मालती गिलुआ का है। मालती गिलुआ दो बार सांसद, दो बार विधायक और झारखंड भाजपा के अध्यक्ष रह चुके दिवंगत लक्ष्मण गिलुआ की पत्नी हैं। लक्ष्मण गिलुआ का कोरोना काल में निधन हो गया था। मालती गिलुआ प्रदेश BJP महिला मोर्चा की सदस्य हैं और चाईबासा लोकसभा क्षेत्र में इन दिनों काफी सक्रियता उनकी देखी जा रही है। लेकिन मोदी और शाह की पहली पसंद अभी भी गीता कोड़ा ही हैं। उनके आने से भाजपा को यह आशा है कि Singhbhum की लोकसभा सीट जीतने के अलावा इस लोकसभा क्षेत्र में पड़ने वाली छह विधानसभा सीटों में से कम से कम तीन सीटों पर उसे जीत हासिल हो सकेगी। इसलिए कोड़ा दंपति पर BJP की खास नजर है और पूरी कोशिश हो रही है कि वे किसी तरह BJP में शामिल हो जाएं। तो ये Singhbhum सीट की बात थी। अब आते हैं Rajmahal सीट पर। Rajmahal सीट पर BJP बहुत शिद्दत से कोशिश कर रही है कि किसी तरह वहां से उसे जीत मिल जाए। Rajmahal सीट पर उन्नीस सौ सत्तावन से आज तक भाजपा सिर्फ दो बार चुनाव जीत सकी है। भाजपा की जीत का खाता उन्नीस सौ अट्ठानवे के आम चुनाव में सोम मरांडी ने खोला था। हालांकि 1999 में हुए लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के थॉमस हांसदा ने उनसे यह सीट फिर छीन ली। उसके बाद 2009 के लोकसभा चुनाव में देवीधन बेसरा ने भाजपा का परचम Rajmahal से लहराया था। भाजपा को तब झारखंड में आठ लोकसभा सीटों पर जीत मिली थी। उसके बाद 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव में भाजपा ने झारखंड मुक्ति मोर्चा के कद्दावर नेता हेमलाल मुर्मू को पार्टी में शामिल कराया और लोकसभा का टिकट दिया, लेकिन दो चुनाव लड़ने के बाद भी हेमलाल भाजपा के लिए कारगर साबित नहीं हुए। अब हेमलाल मुर्मू झारखंड मुक्ति मोर्चा में लौट चुके हैं। यहां से BJP के पास तीन संभावित उम्मीदवार हैं जिनके नामों की सूची आला कमान को भेजी गई है। आंतरिक सर्वे में इन तीन नामों को भेजा गया है। ये तीन नाम हैं मिस्त्री सोरेन, Tala Marandi और Babudhan Murmu. मिस्त्री सोरेन ने महेशपुर विधानसभा सीट से चार बार चुनाव लड़ा है। 2009 में वह एक बार विधायक रहे हैं, तब वे झारखंड विकास मोर्चा में हुआ करते थे। उसके पहले 2005 में उन्होंने आजसू से चुनाव लड़ा था, हार गए थे। 2014 में विधायक रहते जेवीएम की टिकट पर हारे और 2019 का चुनाव BJP के टिकट पर लड़ा, लेकिन पराजय ही उनके हाथ आई। तो ये थे मिस्त्री सोरेन। अब बात Tala Marandi की कर लेते हैं। Tala Marandi 2005 और 2014 में साहेबगंज जिले के बोरियो निर्वाचन क्षेत्र से झारखंड विधानसभा के सदस्य रह चुके हैं।
वह भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे थे। हालांकि उनका कार्यकाल विवादों से घिरा रहा और विवादों के बीच ही उन्हें पद भी छोड़ना पड़ा था। 2019 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी से टिकट नहीं मिलने पर उन्होंने पार्टी छोड़ दी और आजसू से चुनाव लड़ गए, हार गए। ढाई साल बाद 2022 में दोबारा उन्होंने BJP में वापसी की और अब Rajmahal लोकसभा सीट के संभावित दावेदारों में उनका नाम शुमार हो गया है। तीसरा नाम Babudhan Murmu का है। Babudhan Murmu अभी तक कोई चुनाव नहीं लड़े हैं, पाकुड़ के जिला परिषद अध्यक्ष रह चुके हैं, युवा हैं, लोकप्रिय हैं, सक्रिय हैं, तेज तर्रार हैं। अब इन तीनों में से कौन उम्मीदवार बनेगा Rajmahal से BJP का और या फिर कोई और बनेगा, और क्या BJP इस बार Rajmahal से जीत का खाता खोल पाएगी, यह तो नामों की घोषणा और चुनाव के बाद पता चल पाएगा। लेकिन कुछ सीटें ऐसी भी हैं जहां पार्टी के सर्वे में मौजूदा सांसदों के बारे में नेगेटिव रिपोर्टिंग आई है, वहां भी तीन उम्मीदवारों के नाम दिल्ली भेज दिए गए हैं। सब नामों की स्क्रूटनी हो रही है। उम्मीदवारों के चयन में संभावित प्रत्याशियों की सोशल मीडिया पर कितनी सक्रियता है, इसको देखा जा रहा है। क्षेत्र में उनकी उपस्थिति और लोकप्रियता कितनी है, इसको खंगाला जा रहा है। ऐसे उम्मीदवार नमो ऐप का कितना इस्तेमाल करते हैं, पार्टी के कार्यक्रमों और पार्टी से मिलने वाले टास्क को लेकर कितने गंभीर रहते हैं, केंद्रीय योजनाओं की उपलब्धियों को जनता के बीच ले जाते हैं या नहीं ले जाते हैं, इन सभी चीजों पर बहुत बारीक और बहुत पैनी नजर रखी जा रही है। तो दोस्तों, लग रहा है कि जब तक India Alliance चुनाव की तैयारी शुरू करेगा, BJP की तैयारी खत्म हो चुकी होगी। अभी तो यह भी तय नहीं हुआ है कि कांग्रेस झारखंड में कितनी सीटें लेगी, झारखंड मुक्ति मोर्चा कितनी सीटों पर लड़ेगा, राष्ट्रीय जनता दल और वाम दलों को सीटें मिलेंगी या नहीं मिलेंगी। ऐसे में अपनी तैयारी और उम्मीदवारों की घोषणा से भारतीय जनता पार्टी India Alliance पर तब तक काफी बड़ी मनोवैज्ञानिक बढ़त हासिल कर चुकी होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। दोस्तों, आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।